हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मैं नबील है। फायरबोल्ट ने अपनी Racing Edition वॉचेस निकाली है, डियाब्लो, Huracan और Elemento. अब ये वॉचेस के जो बॉक्सेस है वो आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा बड़े, क्योंकि वॉचेस काफ़ी स्पेशल है और एक लुक जो है इन वॉचेस का मैं आपको Unboxing दिखाने के पहले ही दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये है डियाब्लो, ये है इनकी Huracan और ये है Elemento. तो काफी जबरदस्त लुक वाली वॉचेस है। चलिए एक एक करके इनको चेकआउट करते हैं, Unboxing और इसके सारे फीचर्स भी देखते हैं। तो सबसे पहले बॉक्स चेकआउट करते हैं। FireBoltt Diablo का एफबीआर लिखा हुआ है और केस और वॉच का कॉम्बिनेशन है। यहाँ पे काफी कुछ लिखा है साइड में और वो तो सब मैं आपको बताऊंगा आगे। और Racing Edition यहाँ पे जो है मेंशन है, बॉक्स है मैग्नेटिक और बॉक्स को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको वॉच रखी हुई है, इसका केस रखा हुआ है और टूल बॉक्स दिया हुआ है। साथ ही यहाँ पे एक टूल एडिशनल दिया हुआ है मेटल का, ये केस को इस पे फिट करने के लिए। और यहाँ पे पूरा जो रेसिंग वाला कॉन्सेप्ट है वो दिया हुआ है, इसलिए नाम भी डियाब्लो है। और यहाँ पे देखेंगे तो एक आपको कुछ डॉक्यूमेंट मिलता है और ये डॉक्यूमेंट बोलता है welcome to the life on the fast lane. तो पूरा रेसिंग का कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे देख सकते हैं आपको पिस्टन्स वगैरह और एक क्रैंकशाफ्ट भी देखने मिल रहा है। अब ये बॉक्स है Huracan का और ये भी सेम है एग्जैक्टली, बस यहाँ पे आपको वॉच का जो केस वगैरह है वो अलग देखने मिलेगा। बाकी कंप्लीटली कॉन्सेप्ट सेम है, बस ये जो केस है और स्ट्रैप है इसमें आपको फर्क देखने मिलेगा। एक एक करके चेकआउट करते हैं। और इनकी जो थर्ड वॉच है सेम कॉन्सेप्ट के ऊपर, वो है Elemento. अगेन यहाँ पे एफबीआर लिखा हुआ है और सबका एक अपना कोड है। यहाँ पे देख सकते हैं जो ये Elemento है इसके अंदर आपको ये रोज गोल्ड कलर में जो केस है और वॉच देखने मिल रही है। इन वॉचेस के बॉक्सेस के अंदर जो टूल बॉक्स दिया हुआ है इसके अंदर आपको ये वायरलेस चार्जर मिलता है जिसके ऊपर आपको वॉच को प्लेस करना होता है फॉर चार्जिंग। हर वॉच के साथ एक सिलिकॉन स्ट्रैप भी आता है, अगर आपको ये केस टाइप का लुक नहीं इस्तेमाल करना है तो सिलिकॉन स्ट्रैप भी आप लगा सकते हैं। एक एक करके आपको भी बताऊंगा। और कुछ यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स और मैनुअल्स वगैरह देखने मिलते हैं। अब तीनों वॉचेस पे मैंने सिलिकॉन स्ट्रैप जो इनके साथ आता है वो लगा दिया है, डियाब्लो, Huracan और Elemento. अब तीनों वॉचेस जो है सेम है, इसलिए एक वॉच उठा के मैं आपको बता देता हूँ। इनकी जो केसेस है वो अलग है और केसेस का ही एक्चुअल लुक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फुल यहाँ पे मेटल कंस्ट्रक्शन आपको देखने मिल रहा है, स्पीकर ग्रिल वगैरह देखने मिल रही है, क्योंकि ये Bluetooth Calling स्मार्ट वॉच है। इस साइड पे आपको माइक्रोफोन का होल देखने मिलता है, दो बटन यहाँ पे आपको दिए हुए हैं। सिलिकॉन स्ट्रैप के साथ ये वॉच जो है देखने में काफी अच्छी है और सिलिकॉन स्ट्रैप के साथ भी इसको हाथ पे आप पहनेंगे तो काफी कंफर्टेबल टू वेयर है। बॉटम से भी आप देख सकते हैं काफी वेल फिनिश्ड ये स्मार्ट वॉचेस है। अब यहाँ पे इनके केसेस जो है इनके साथ आने वाले जो एक्चुअल इसका लुक प्रोवाइड करते हैं इनको वो देखते हैं। तो सबसे पहले डियाब्लो का केस देखते हैं। ये इस तरीके से दो पार्ट में आता है, यहाँ पे स्ट्रैप अटैच्ड है और यहाँ पे ये बॉटम प्लेट है। सबसे पहले वॉच में से स्ट्रैप को सिलिकॉन वाले आपको निकाल के अलग कर लेना है। फिर ये वॉच की स्लीव आती है और स्लीव लगाने के बाद वॉच को आपको डाल देना है केस के अंदर। फिर केस की बैक प्लेट पीछे आपको प्रेस करनी है। फिर बैक प्लेट पे स्क्रूज को टाइट करके केस को वॉच पे सिक्योर कर लेना है। और केस लगाने के बाद फाइनल लुक दोस्तों कुछ इस तरीके से आता है। सबसे पहले यहाँ पे डियाब्लो का लुक देखिए, यहाँ पे ग्रीन केस के साथ आता है विथ व्हाइट स्ट्रैप। बहुत ही ब्यूटीफुल और प्रीमियम लगेगा। आप जब इसको हाथ पे पहनेंगे तो देखने में काफी आपको ये आउटस्टैंडिंग लगेगी। और यहाँ पे आपको तीन बटन मिल जाते हैं। अब दो बटन थे इसके अंदर, तीन बटन क्यों? तो यहाँ पे जो रोटेटिंग क्राउन है वो बीच में आ गया है। जो आपने वॉच देखी थी उसमें रोटेटिंग क्राउन ऊपर था, तो यहाँ पे आप इसको रोटेट कर सकते हैं, बिल्कुल वैसे ही और एग्जैक्टली वैसे ही काम करेगा। और यहाँ पे जो इसका प्रेसिंग वाला फीचर है वो यहाँ पे चला गया है, तो प्रेस करेंगे तो यहाँ से ये यूज़ कर सकते हैं आप। और बॉटम वाला जो बटन है वो यहाँ पे नीचे की तरफ शिफ्ट हो गया। अब Huracan का लुक दिखा देता हूँ मैं आपको। तो Huracan में आपको ये ऑरेंज स्ट्रैप मिल जाता है और ये मेटल केस मिल जाता है, जो कि अगेन काफी जो है अमेजिंग है देखने में और ज्यादा रगेड लुक देता है, ज्यादा जो है ऑटोमोबाइल वाली फील देता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो बटन में ये डिवाइड कर देता है हमारी वॉच को, दो बटन के अंदर भी। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो प्रेसिंग वाला फंक्शन है वो यहीं से जो है काम करेगा इस बटन से, और दूसरा बटन यहाँ पे है। और अगर आपको जो वॉच फेस है आपके वो चेंज करना है तो इस तरीके से आप चेंज कर सकते हैं। और ज़्यादा प्रीमियम और लग्जरियस फील चाहिए आपको तो Elemento के लिए आप जा सकते हैं, जहाँ पे आपको काफ़ी हैवी मेटल कंस्ट्रक्शन वाला इसका फ्रेम देखने मिलता है, जो केस है वो। और यहाँ पे जो इसका स्ट्रैप है ये भी काफ़ी हैवी मेटल का बना हुआ है। इसके अंदर दो बटन आपको मिल जाते हैं साइड में, ये प्रेस कर सकते हैं आप एंड अगेन इसी से बैक हो सकते हैं। और यहाँ पे आप वॉच फेस चेंज कर सकते हो और बॉटम वाले बटन से आप Sports Mode को यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। तीनों का लुक जो है मेरे हाथ में एक एक करके आप देख लीजिए तो आपको अंदाजा भी हो जाएगा कि अगर आप लेते हैं तो आपके हाथों में ये कैसे आपको देखने मिलेंगे और आपका इसमें से फेवरेट लुक कौन सा है, कौन सा आपको सबसे बेस्ट लगा, मुझे कमेंट करके जरूर बताना। ये जो वॉचेस है गाइस ये एंड्रॉइड और आईओएस दोनों के साथ कंपैटिबल है। बस आपका आईफोन है, एंड्रॉइड फोन जो भी है, इसका कैमरा आपको ओपन करना है और इसके साथ दिया गया जो क्यूआर कोड है इसको आपको स्कैन कर लेना है। यहाँ पे लिंक आएगा, लिंक को ओपन करो, यहाँ से गूगल प्ले स्टोर या आईओएस ऐप स्टोर चूज कर लो और इनका एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो। ऐप डाउनलोड इंस्टॉल करने के बाद ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पे डिवाइस में आपको चले जाना है और यहाँ पे ऐड डिवाइस पे टैप करना है। अब हमारी सारी फायरबोल्ट की वॉचेस यहाँ पे स्क्रीन पे नजर आ रही है। आप तो एक लेंगे तो आपको एक नजर आएगी, जो भी आपकी वॉच है यहाँ से कनेक्ट पे टैप करके उसको कनेक्ट कर लो। इन वॉचेस के अंदर आपको 1.95 इंचेस का एक ऑलवेज ऑन Display देखने मिलता है। Display की ब्राइटनेस अच्छी है, Display के व्यूइंग एंगल्स भी आप देखेंगे तो काफ़ी सही है। अलग अलग वॉच फेस भी यहाँ पे मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ कि Display जो है कैसा है देखने में, तो काफ़ी सही Display है और इसका यूजेज है वो भी काफ़ी स्मूथ है। अब User Interface जो है इस वॉच का चेकआउट कर लेते हैं। काफ़ी सिंपल रहता है फायरबोल्ट की वॉचेस का User Interface. यहाँ पे ये वाला जो बटन है इसको टैप करेंगे तो आप मेन्यू में आ जाएंगे। मेन्यू में इस तरीके से आप जो है स्क्रॉल कर सकते हैं या फिर क्योंकि ये टच स्क्रीन वॉच है तो इस तरीके से भी स्क्रोलिंग कर सकते हैं, इसी से बैक हो सकते हैं। बॉटम का बटन दबाएंगे तो यहाँ पे आप Sports Mode में जा सकते हैं और इसमें आप देख सकते हैं काफी सारे आपको Sports Mode मिल जाते हैं और, और चाहे तो आप ऐड भी कर सकते हैं। मेन स्क्रीन के ऊपर आप टॉप से बॉटम की तरफ स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे कंट्रोल सेंटर मिलता है, जहाँ से आप मेन्यू का स्टाइल चूज कर सकते हो, Bluetooth Calling को ऑन ऑफ कर सकते हो और सेटिंग्स को एक्सेस कर सकते हो और भी कुछ फीचर्स है। बॉटम से ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे मिलेंगे आपको आपके फोन के नोटिफिकेशन आपकी वॉच पे। राइट टू लेफ्ट स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे एक एक एप्लीकेशन में आप इंडिविजुअली जा सकते हैं और एडिशनल विजिट्स भी आप यहाँ पे ऐड करके रख सकते हैं, जो भी आपको क्विकली एक्सेस करना है उन एप्लीकेशन के। और लेफ्ट टू राइट स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको एक क्विक मेन्यू, जो भी एप्लीकेशन आपने रिसेंटली ओपन किया वो सब यहाँ पे आपको नजर आएंगे। अब यहाँ पे आने वाले इनके फीचर्स चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको एक्टिविटी वाला टैब मिलेगा, डेली आपकी एक्टिविटीज, कैलोरीज बर्न वगैरह सब यहाँ पे आपको नजर आते रहेगा। फिर उसके बाद आपको स्लीप ट्रैकिंग मिल जाती है इस वॉच के अंदर, हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिल जाती है, ईसीजी की फंक्शनैलिटी भी इसके अंदर दी हुई है, blood pressure monitoring, blood oxygen level sensor, ये सारे Health features आपको इस वॉच में देखने मिलते हैं। और Sports Mode में जाते हैं तो यहाँ पे आपको अराउंड 108 डिफरेंट Sports Modes देखने मिल जाते हैं इस वॉच के अंदर। इस वॉच में और भी काफी सारे फीचर्स है, जैसे आप अपने फोन का म्यूजिक इससे कंट्रोल कर सकते हो, फोन का कैमरा भी कंट्रोल कर सकते हो, आप लोकल वेदर चेकआउट कर सकते हो विद वेदर फोरकास्ट, और आप सीरी या गूगल असिस्टेंट को भी इस वॉच से ट्रिगर कर सकते हो। और भी काफी अच्छे फीचर्स जैसे alarm, calculator, timer, stop watch आपको इस वॉच में देखने मिल जाता है। और इस वॉच में एनएफसी फंक्शनैलिटी भी है, जिससे आप एनएफसी कंपैटिबल डोर लॉक्स को अनलॉक कर सकते हैं इस वॉच से। इस वॉच में आपको मोशन सेंसर गेमिंग भी मिल जाती है, तो ऐसे आप जो कुछ भी गेम्स खेलना चाहते हैं वो इस वॉच पे आराम से खेल सकते हैं और वर्कआउट्स वगैरह भी कर सकते हैं इस वॉच को अपने हाथ में पहन के। इस वॉच में आपको Bluetooth Calling भी मिल जाती है, तो आप कॉल रिकॉर्ड्स, कॉन्टैक्ट्स या आप डायरेक्टली डायल पैड से भी कॉल लगा सकते हैं, एसओएस कॉल्स भी लगा सकते हैं।
आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है, कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें।
जैसे आपने सुना गया जिसकी Bluetooth Calling भी लाउड एंड क्लियर है। इसका एप्लीकेशन भी काफी सिंपल है। फर्स्ट टैब में आपको हेल्थ रिलेटेड सारे जो आपके पैरामीटर्स है, जो भी आपने चेक किया वो सब देखने मिलेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे जीपीएस ट्रैकिंग देखने मिलेगी, जितना भी आप आउटडोर रन करते हो, वॉक करते हो, वो सब यहाँ से आप ट्रैक कर सकते हो। उसके बाद डिवाइस के ऑप्शन में आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको रेस टू वेक वाला फीचर ऑन ऑफ रखना है, वेदर पुश ऑन ऑफ रखना है, आपको कोई क्यूआर कोड सेव करके रखना है वो कर सकते हो, आप वॉच को फोन से, फोन को वॉच से फाइंड कर सकते हो और कॉन्टैक्ट्स भी ऐड कर सकते हो। उसके बाद जो लास्ट टैब है उसके अंदर आपको वुमेन्स हेल्थ फीचर मिलता है, जिसमें आपको साइकिल ट्रैकिंग वगैरह देखने मिल जाती है, यूनिट्स आप सेट कर सकते हो, स्पोर्ट्स टारगेट सेट कर सकते हो और इसी एप्लीकेशन के अंदर आप इनके मल्टीपल वॉच फेसेस को ब्राउज कर सकते हो, जो चाहे फ्री ऑफ कॉस्ट अपनी वॉच पे इंस्टॉल भी कर सकते हैं। मल्टीपल आपको यहाँ पे मिल जाते हैं और आप इसको कस्टमाइज भी कर सकते हो माई डायल में जाके। गाइस, FireBoltt Diablo, Huracan और Elemento, ये जो वॉचेस है इनमें आपको अच्छी Battery लाइफ भी देखने मिल जाती है। अप टू फाइव डेज की Battery आराम से ये निकाल के आपको देगी। Bluetooth Calling ऑब्वियसली आप यूज करेंगे तो थोड़ी कम Battery लाइफ मिलती है, फिर भी अच्छा है। और इसके साथ जो है इसका वायरलेस चार्जर भी आता है, इजीली आप चार्ज कर सकते हैं इन वॉचेस को। आईपी रेटिंग भी इसमें अच्छी मिल जाती है, आईपी सिक्सटी एट की डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस है, तो आराम से इसको पानी में भिगाइए, कुछ भी कीजिए, कोई इशू नहीं आएगा। रही बात इन वॉचेस की Pricing की, तो डियाब्लो का लॉन्च प्राइस उन्होंने रखा है फाइव ट्रिपल नाइन, Huracan का है सिक्स ट्रिपल नाइन और Elemento का प्राइस रखा है सेवन ट्रिपल नाइन। ये सारे इनके लॉन्च प्राइसेस है और बाद में चेंज भी हो सकते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके इन वॉचेस को आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको परचेस करना है तो वहां से परचेस कर सकते हैं। आपको इनमें से कौन सी वॉच सबसे बेस्ट लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.